Bleeding India by thousand cuts क्या है, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। देखिए, bleeding India by thousand cuts ये पाकिस्तान मिलिट्री और उसके इंटेलिजेंस एजेंसी की एक मिलिट्री डॉक्ट्रिन है इंडिया के अगेंस्ट, जिसके तहत वो इंडिया को अगले हज़ार साल तक ब्लीड करता रहेगा, जख्म देता रहेगा, कट्स देता रहेगा, मतलब कि एक लो इंटेंसिटी वॉरफेयर को जारी रखेगा ताकि इंडिया वीक हो और नेगोशिएशन टेबल पे आने के लिए मजबूर हो, ताकि पाकिस्तान को मौका मिले कश्मीर के स्टेटस को, को ऑल्टर करने के लिए। ये स्ट्रेटेजी वो सिर्फ कश्मीर में ही नहीं, में ही नहीं अपनाता, बल्कि पिछले कई दशकों से वो हमारे पंजाब में भी अपना रहा है। कभी वो पंजाब के यूथ को ड्रग सप्लाई करता है, कभी खालिस्तानी टेररिस्ट को सपोर्ट करता है, नर्चर करता है। देखिए, पाकिस्तान को एक चीज़ पता है कि उसने जब जब भी इंडिया के साथ में कन्वेंशनल लेवल पे कोई वॉर किया है या कॉन्फ्लिक्ट किया है तो उसे मुंह की खानी पड़ी है, तो वो जानता है कि कन्वेंशनली वो इंडिया के साथ में कम्पीट नहीं कर सकता, इसलिए उसने ये स्ट्रैटेजी इवॉल्व करी। और दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान का एग्जिस्टेंस ही इस बात पर एक्सप्लेन होता है कि पाकिस्तान अगले हज़ार साल तक इंडिया के साथ में अपनी दुश्मनी को निभाएगा, अपनी नफरत को निभाएगा। और ये चीज़ 1965 में जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने डिक्लेयर किया था, thousand year of war against India, United Nation Security Council में, ठीक है। तो जो ये पाकिस्तान की जो विसरल हेट्रेड है इंडिया के लिए, परपिचुटी के लिए, तो इसको तो निभाना है, कन्वेंशनल लेवल पे नहीं कर सकते तो नॉन कन्वेंशनल लेवल पे करेंगे। तो इसी चीज़ को प्रैक्टिकल फॉर्म देने के लिए ज़ियाउल हक ने ये जो स्ट्रैटेजी दी, bleeding India by thousand cuts, क्योंकि हमें पता है कि ज़ियाउल हक के टाइम पे पाकिस्तान आर्मी और उसके इंटेलिजेंस एजेंसी का मैक्सिमम इस्लामाइजेशन हुआ। और क्योंकि पाकिस्तान एक एथनिकली डाइवर्स कंट्री है, बहुत सारे इस्लाम के वहाँ पे सिक्स हैं, जैसे कि देवबंदी, बरेलवी, जमात इस्लामी, अहले हदीस, शिया, इन सब में क्या कॉमन फैक्टर क्या है, इस्लाम। तो तो ज़ियाउल हक ने एक ट्रिनिटी दे दी, इस्लाम, पाकिस्तान और मिलिट्री की, और इसके तहत उसने बोला कि इंडिया क्योंकि एक हिंदू डोमिनेंट कंट्री है और इस्लाम क्योंकि सबको बाइंड करता है पाकिस्तान में, तो इंडिया के साथ में अगले हज़ार साल तक हमें ऐसे ही लो इंटेंसिटी वॉरफेयर को जारी रखना है। तो आज के डेट में जो हमारे यहाँ टेररिस्ट अटैक होते रहे पिछले कई दशकों से हो रहे हैं, अभी रिसेंटली रजौरी में हुआ है, तो ये इसी स्ट्रैटेजी का एक नतीजा है जो कि होता रहेगा आगे भी। तो I hope आपको ये क्लैरिटी आई होगी कि bleeding India by thousand cuts क्या है पाकिस्तान का। Thank you so much.